हेलो दोस्तों, कई सारे स्टूडेंट्स हताश होकर के बैठे हैं, सर काउंसलिंग प्रोसीजर स्टार्ट हो चुका है और हमारा जो स्कोर आ रहा है उसके ऊपर हमें कोई गवर्नमेंट एमबीबीएस सीट नहीं मिलेगी। तो कई सारे डाउट वो पूछ रहे हैं कि सर कोई Private Medical College बता दीजिए जिसकी फीस कम हो, जो हम अफोर्ड कर सके और हमारे इस स्कोर के ऊपर वो Private Medical College मिल जाए। तो उनको हताश होने की जरूरत नहीं है। आपके लिए खुशखबरी है कि आप अपना डॉक्टर बनने का सपना पूरा कर सकते हैं और इसके लिए आपके लिए सबसे अच्छा स्टेट जो है वो है Karnataka, क्योंकि वहां पर बहुत ज़्यादा Medical Colleges हैं, बहुत अच्छे Medical Colleges हैं और सबसे अच्छी बात यह है कि वो Medical Colleges के अंदर वो आउटसाइडर्स यानी कि अदर स्टेट वाले Candidates को अलाउ करते हैं। और उससे भी अच्छी बात क्या है कि वहाँ की फीस जो है वो हम पे कर सकते हैं, यानी कि एवरेज फीस जो है वो 8 लाख के आसपास है हर कॉलेज की। तो आप अच्छे Medical College, Private Medical College में आप जा सकते हैं, अपना एमबीबीएस कर सकते हैं। तो इस Video के अंदर मैं आपको Karnataka से एमबीबीएस क्यों करना चाहिए उसके रीजंस बताऊंगा और साथ ही साथ में वहाँ का कॉलेजेस जो है टॉप 20 या फिर मैं बोलूँ कि बहुत अच्छे Medical Colleges जो हैं उनकी मैं आपके सामने लिस्ट दूंगा, जिनकी लास्ट ईयर 2019 की NEET स्कोर कट ऑफ बताऊंगा और उनकी फी बताऊंगा 2019 की। ओके, तो आप खुद देखिएगा कि आपका स्कोर क्या है और उसके ऊपर हमें ये मिलेगा या नहीं मिलेगा। ये स्पेशली उन कैंडिडेट के लिए रहेगा जो कैंडिडेट जो है Karnataka से बिलोंग नहीं करते हैं। जो वहां से बिलोंग करते हैं उनके लिए तो बहुत आसान हो जाएगा, है ना, क्योंकि स्टेट की सीट भी होती है उनके पास में। इंपॉर्टेंट उनके लिए जैसे राजस्थान वाले हैं, जैसे हरियाणा वाले हैं, जैसे दिल्ली वाले हैं, जैसे बिहार वाले स्टूडेंट्स हैं, यूपी वाले स्टूडेंट हैं, जहाँ का कट ऑफ हायर होता है, उनके स्टेट का कट ऑफ हाई होता है। तो इस कंडीशन में उनके अगर Marks 590 के आसपास हैं, 580 के आसपास हैं, तो उस कंडीशन में क्या करना चाहिए। 600 के आसपास Marks आ रहे हैं, यानी कि ऑल इंडिया में भी नहीं मिलेगा सर, हमारे स्टेट में तो हमको वैसे ही नहीं मिल रहा है, तो हम क्या करें। तो उस ऐसे Candidates के लिए सबसे इंपॉर्टेंट हो जाता है ये Video. ओके, तो देखिए Karnataka के अंदर मैंने कुछ लिस्ट दी है यहाँ पे Medical Colleges की प्राइवेट की, जहाँ पे आपको फीस स्ट्रक्चर क्या है और कट ऑफ क्या है वो बतलाते हैं। ये देखें यहाँ पे Saint John's Medical College Bangalore का बहुत अच्छा Medical College है, जहाँ की लास्ट ईयर की कट ऑफ देखिए 594 थी। आप सोच के देखिए आपका दिमाग खराब होगा कि ऑल इंडिया की कट ऑफ थी 583 और यहाँ पे 594, मतलब लोगों ने ऑल इंडिया के गवर्नमेंट Medical Colleges को छोड़ा है। जैसे आपको तमिलनाडु में भेजा जा रहा है तो तमिलनाडु के अंदर आप क्या कर रहे हैं कि आपको पता लग रहा है कि यार वहां नहीं जाऊंगा मैं, तो फिर बैंगलोर सिटी में रहना है मेरे को। तो वो क्या करते हैं, बैंगलोर सिटी के अंदर कितनी फीस दे रही है आप देखिए, एक बार खुद देखिए, आपको 6 लाख फीस है। कितनी फीस है 2019 में इसकी 6 लाख फीस थी। तो 6 लाख रुपए पे करके बैंगलोर के अंदर और अच्छा Medical College जो सेंट जॉन्स है वहां पर जाने के लिए उन्होंने गवर्नमेंट Medical College को छोड़ा है। ठीक है, ऑल इंडिया जैसे राजस्थान का है वो अगर बैंगलोर उसको बोला जाए कि एक तो तुमको जाना है थेनी, कहाँ पे, तमिलनाडु में, और या फिर बोला है कि आपको कल्याणी जाना है वेस्ट बंगाल में, तो अब वो सोचेगा कि यार इनसे अच्छा तो बैंगलोर सिटी कितना अच्छा है, और वो कॉलेजेस कहेंगे कि बहुत अच्छे नहीं हैं, तो फिर सेंट जॉन्स इतना अच्छा मेडिकल कॉलेज है और बैंगलोर सिटी जैसी सिटी में रहने को मिल रहा है, बट 6 लाख फीस देनी पड़ेगी आपको। ऐसे डिसीजंस ले सकते हैं आप लोग। ओके, उसके अलावा देखिए आप लोग, आपको रमैया मेडिकल कॉलेज बेंगलुरु का इसकी कट ऑफ देख लीजिए, अच्छा मेडिकल कॉलेज, यानी कि जो मैंने यहाँ पे ऊपर से लेकर के नीचे तक लिखे हैं वो लोग ज़्यादा जाने की यहाँ पे टेंडेंसी रखते हैं, उसके अकॉर्डिंग रखें, और उनकी कट ऑफ मैंने आपके यहाँ पर सामने रख दी है। देखो सबसे ज़्यादा से सबसे कम कट ऑफ के आसपास जाती है, है ना। लेकिन एक चीज़ और है कि ये मत सोचिएगा कि बैंगलोर सिटी के मेडिकल कॉलेज प्राइवेट हैं वहीं जाएं तो ज़्यादा अच्छा है, लोग सिटी को देख करके वहाँ रह लेते हैं, लेकिन और भी इनसे भी अच्छे अच्छे बैंगलोर के मेडिकल कॉलेजेस से अच्छे अच्छे मेडिकल कॉलेजेस जो है अदर सिटीज़ में भी है, कहाँ पर, Karnataka में ही, उनको भी देख लीजिए आप लोग। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे तो सारे बैंगलोर के मेडिकल कॉलेजेस हैं। एक मेडिकल कॉलेज है देखो, फादर मुल्लर मेडिकल कॉलेज बैंगलोर, इसकी मैंगलुरु, मैंगलुरु के अंदर आप देखते हैं कि आपको पता ही है मैंगलुरु जो है अच्छा सिटी है, और 565 कट ऑफ गई है। कम इसलिए जाती है क्योंकि लोग बैंगलोर चले जाते हैं, लेकिन इंस्टीट्यूट वाइज देखा जाए तो इनसे भी अच्छा इंस्टीट्यूट है ये फादर मुल्लर। ओके, यहाँ की फीस देखिए सेम है, आप देखिए 8 लाख के आसपास पर ईयर, पर ईयर 8 लाख के आसपास फीस है। और नेक्स्ट देख लीजिए, बागलकोट का मेडिकल कॉलेज हो गया आपका, मैंगलोर का अगेन मेडिकल कॉलेज हो गया, चित्रदुर्ग का मेडिकल कॉलेज हो गया। ओके, इस तरीके से कलबुर्गी या गुलबर्गा बोले, यहाँ पर भी ये बहुत अच्छा मेडिकल कॉलेज है। इसकी कट ऑफ आप देखिए 569 के अराउंड जाती गई थी लास्ट ईयर और 8 लाख के आसपास फीस। तो आप देखिए यहाँ पे 560 से लेकर के 580 के बीच में इनकी कट ऑफ रह रही है। तो इस साल जो है आप ये मान के चलिए इन मेडिकल कॉलेजेस के अंदर जब लोग जाएंगे तो आप सोच के माने कि छः सिक्स हंड्रेड यानी 590 से लेकर के 590 से लेकर के 600 के बीच में जो स्टूडेंट है, इवन मैं तो ये भी कह दूंगा कि 585 कितना 585 से लेकर के 600 के बीच में जिनके भी Marks आ रहे हैं वो हताश ना होइए। पैसे लगेंगे 8 लाख रुपए पर साल, लेकिन अच्छा मेडिकल कॉलेज और एमबीबीएस का सपना पूरा हो जाएगा, तो आप वहां जा सकते हैं। इनके आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए और स्क्रीनशॉट लेकर के अपने पास रख लीजिए, जिससे कि आपको पूरा फायदा मिले और आप Karnataka जैसे मेडिकल, Karnataka जैसे स्टेट में बहुत अच्छे से एमबीबीएस करें। Karnataka में एमबीबीएस करने का एक और अच्छा फायदा क्या है कि यहाँ पर आप इतने मेडिकल कॉलेजेस हैं कि पोस्ट ग्रेजुएशन के अंदर नंबर ऑफ सीट्स बहुत ज्यादा हैं, और जब यहाँ पर कोई आउटसाइडर एमबीबीएस करने आता है तो यहाँ एमबीबीएस करने के बाद में उसको वही स्टेट का कैंडिडेट मान लिया जाता है, तो उसको वहां पर रिजर्वेशन मिलने लग जाता है स्टेट कोटा से। और स्टेट कोटा की कट ऑफ जो है वो कॉलेज ज्यादा और सीट ज्यादा होने की वजह से बहुत कम जाता है, तो आपका वहां पीजी करने का सपना भी क्या हो जाता है, पूरा हो जाता है Karnataka के अंदर। इसलिए मैं कहूंगा कि Karnataka से एमबीबीएस करने का फायदा है, अच्छा कॉलेज है, पीजी भी आसानी से मिल जाएगा, और सेकेंडली वहां पर फीस जो है Private Medical Colleges की एमबीबीएस के लिए वो आप पे कर सकते हो, उतनी फीस है। और अगर पोस्ट ग्रेजुएशन में अगर Private Medical College आपको मिलता है तो एक और फायदा ये है कि वहां Private Medical College में गवर्नमेंट कोटा की सीट होती है पोस्ट ग्रेजुएशन के टाइम पे। आप आउटसाइडर हैं, वहां आप स्टेट के कैंडिडेट माने जाओगे पोस्ट ग्रेजुएशन में, और जब आप वहां सेलेक्ट हो जाओगे तो कोई ना कोई अच्छा Private Medical College में एक गवर्नमेंट कोटा की सीट होती है जिसकी फीस गवर्नमेंट की जो पीजी कोर्सेज की फीस होती है उसके बराबर होती है। तो ये फायदा मिल सकता है वहां पर। ये चीजें लोगों को पता नहीं है, तो आपको ये पता रखिएगा और Karnataka के अंदर एमबीबीएस करने चले जाइए, बहुत अच्छा रहेगा। ऐसे और भी वीडियोस आपके हर स्टेट के लिए मैं कुछ फायदे वाली चीज हो गई तो मैं आपको जरूर बताऊंगा। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। इस ये वीडियो कैसा लगा उसके बारे में कमेंट में बताइए, और कोई भी सजेशन हो तो आप हमें कमेंट में लिख सकते हैं। Thank you so much.